नमस्ते दोस्तों। पुराने समय की बात है, ये कथा है विष्णु और नारद जी की। नारद विष्णु से पूछते हैं कि भगवान ऐसा क्यों होता है कि जो भी व्यक्ति पृथ्वी पे जन्म लेता है दुखी काटता है और आपको भूल जाता है। विष्णु ने कहा कि you will get to know, आप एक दिन ये समझ जाओगे नारद। फिर एक बार नारद और विष्णु दोनों ऐसे घूमते घूमते जंगल की सैर कर रहे हैं। जंगल में एक वृक्ष के नीचे जहाँ वो विश्राम करने के लिए रुकते हैं, भगवान विष्णु नारद को कहते हैं, नारद मुझे बहुत प्यास लगी है, कंठ सूख रहा है, जाओ मेरे लिए थोड़ा पानी लेके आओ। नारद उसी वृक्ष को में विष्णु जी को छोड़ के पानी की तलाश में जाते हैं। कुछ ही दूर जंगल में उनको एक कुटिया जैसी दिखती है। ऐसा लगा कि किसी विलेज, किसी गांव के किनारे पहुंचे। तो दरवाज़ा खटखटाते हैं उस घर का। एक बहुत सुंदर युवती उस घर का दरवाज़ा खोलती है। उस युवती को देखते ही नारद विष्णु और उनके पानी की प्यास को एकदम भूल जाते हैं। बस वो युवती दिखती है उनको। नारद बोलते हैं उस, उस युवती को देखते ही कि मैं तुमसे बहुत प्रेम कर बैठा हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ। युवती कहती हैं कि यू मोस्ट वेलकम, आपका स्वागत है, बट हमारे गांव में ऐसा ट्रेडिशन है कि अगर आपको मेरा हाथ मांगना तो आपको मेरे पिता से बात करनी होगी। नारद कहते हैं तो आप मुझे लेके चलिए अपने पिता के पास। सो युवती नारद को अपने पिता के पास लेके जाती है। नारद जी उनके पिता से भी सेम बोलते हैं कि आपकी पुत्री से मुझे बहुत प्रेम है और मैं उससे विवाह करना चाहता हूँ। युवती के पिता बोलते हैं कि yes you most welcome, but हमारे बहुत खेत खलिहान, बहुत पशु जानवर, बड़ा आ, बहुत कुछ है हमारा और हमारा कोई पुत्र नहीं है, तो सिर्फ शर्त ये होगी कि आप विवाह करके यहीं रह जाएं और खेत खलिहान और इन पशुओं का ध्यान करें। नारद ने कहा ज़रूर, नो प्रॉब्लम। सो उन दोनों का विवाह हो जाता है। नारद वहाँ रहने लगते हैं, खेत खलिहान पशुओं का ध्यान रखते हैं, धीरे धीरे संपत्ति बढ़ने लगती है। इस पूरे प्रोसेस में एक दो तीन बच्चे भी हो जाते हैं नारद के। फिर एक समय की बात होती है कि उस गांव में बहुत भयंकर बाढ़ आती है और वो बाढ़ इतनी तेज आती है कि पूरा का पूरा गांव, सारे घर, सारे पशु बह जाते हैं। एक बहुत बड़ा दरख्त है उस गांव के अंदर। नारद, नारद की पत्नी और उनके तीन बच्चे और आ, उनकी पत्नी के पिता, ये सभी जान बचाने के लिए उस पेड़ पे चढ़ जाते हैं। धीरे धीरे बाढ़ का पानी बढ़ता है तो सबसे पहले वो पिता संभल नहीं पाते अपने आप को, बह जाते हैं बाढ़ के साथ।
फिर इन्होंने एक दूसरे को ज़ोर से कस के पकड़ा है वृक्ष के ऊपर, मगर पानी निरंतर बढ़ते जा रहा है। पहला बच्चा हाथ छूट जाता है, बह गया बाढ़ के साथ। दूसरा बच्चा हाथ छूट जाता है, बह गया बाढ़ के साथ। बिलक बिलक के रो रहे हैं नारद, बिलक बिलक के रो रही हैं नारद की पत्नी, क्योंकि दो बच्चे बह गए। अब ये तीनों, नारद, उनकी पत्नी और एक बच्चा जो बच गया, ये तीनों जकड़ के रखे हैं एक दूसरे को और बिलख रहे हैं तीनों, क्योंकि आधा परिवार तो बह गया। पानी का स्तर और बढ़ा। अब ये तीसरा बच्चा भी बह गया पानी में, रोक नहीं पाए, बचा नहीं पाए उसको। अंततः जल का स्तर और बढ़ा। नारद जिसने अपनी पत्नी को बहुत ज़ोर से पकड़ा हुआ है, क्योंकि बहुत प्रेम करते हैं उनसे, बचा नहीं पाए। पानी का आवेश बहुत था, पत्नी भी बह गई और नारद अब बिलक बिलक के रो रहे हैं। मगर क्या करें, जान तो बचानी है, तो वो और ऊपर चढ़े। कुछ दिन रहे वहाँ, धीरे धीरे बाढ़ थमी, पानी उतरा, नीचे उतरा पानी, तो नारद भी पेड़ से नीचे उतर आए। थके मांदे भूखे प्यासे कई दिन हो गए इनको पेड़ पे, और दुख से बेहाल, क्योंकि सारा परिवार खत्म हो गया। पेड़ के नीचे बैठे और कंठ सूखा, क्योंकि बाढ़ का पानी था, पानी तो सब तरफ था मगर तुम प्यास नहीं बुझा सकते, तो नारद की प्यास नहीं बुझी थी। कंठ सूखा, बहुत बुरी तरह से कंठ सूखा, और इधर उधर देखा कि कहाँ से पानी पीऊं, और एकदम से याद आ गई कि मैं तो विष्णु भगवान के साथ था और पानी ढूँढने निकला था। जैसे ही ये याद आई नारद को, नारद भागे फटाफट उस दिशा में जहाँ विष्णु भगवान को छोड़ के आए थे। कुछ ही दूर पेड़ के नीचे विष्णु भगवान वहीं बैठे हैं और नारद को पलट के देखते हैं। नारद को कहते हैं, नारद इतनी देर क्यों लगा दी तुमने, तुम्हें तो एक घंटा हो गया गए हुए। नारद का सिर चकराया, एक घंटा? मैं तो प्रभु, मैं तो अपना पूरा जीवन जी आया, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरे बच्चे जिनका जन्म हुआ, मृत्यु भी हो गई, मैं तो पूरा जीवन जी आया और एक ही घंटा। विष्णु हँसते हैं नारद की ओर देख के। नारद को बोलते हैं, विष्णु ये है अवस्था पृथ्वी की, जो कि एक ड्रीम, एक सपने के बराबर है, क्योंकि सपने में भी कोई टाइम फ्रेम नहीं होता। सपना भी तुम्हें बहुत ही सच लगता है, तुम सपने को भी ऐसे जीते हो जैसे रियलिटी, जैसे तथ्य को जी रहे हो। फिर विष्णु नारद से पूछते हैं, अब तुम्हें समझ में आया कि पृथ्वी पे हर आदमी क्यों दुख पाता है, क्यों वहाँ जाता ही वो भूल जाता है कि क्या वादा करके गया था वो मुझसे, और किन चीज़ों में उलझ के सपने को सच मान के दुख भर, दुख भरा जीवन जीता है और दुख भरी मृत्यु पाता है।
नारद को होश तो आ गया, बट हृदय में बहुत प्रेम करुणा भी जागी मानव जाति के लिए। और और कहते हैं कि फिर नारद ने प्रतिज्ञा ली और भगवान विष्णु को प्रार्थना की कि जो भी जो भी इस सपने को सपना देखने लग जाए, प्रभु उसको जगाने के लिए आशीर्वाद जरूर देना। और विष्णु कहते हैं तथास्तु। सो जो व्यक्ति भी इस सपने जैसे संसार से निकलने का प्रयास करेगा, निकल ही जाएगा। तथास्तु, ऐसा नारद ने विष्णु से मांगा और ऐसा भगवान विष्णु ने मनुष्य जाति को वरदान दिया। So this is the story from the Upanishad. मैं चाहता हूँ आप इस इस कथा पे विचार करें, क्योंकि ये कथा सिर्फ नारद और विष्णु की नहीं है, ये कथा आपकी और मेरी भी है। ये कथा हर उस हर उस व्यक्ति की है जो इस सपने में मज़े से सोया हुआ है। तो ये कथा हमें जगाने का अंदेशा दे रही है, जगाने का रास्ता दिखा रही है। आशा करता हूँ आप, मैं, हम सब इस कथा से कुछ कुछ महत्वपूर्ण बातें सीख पाएंगे। With that, thank you very much.